Audio Jungle.
Hello friends, welcome to your YouTube channel electrical Gyan. आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो सबके मन में रहता है, जो डाउट, वो है कि हमको न्यूट्रल छूने से शॉक क्यों नहीं लगता, मतलब न्यूट्रल छूने से हमें करंट क्यों नहीं लगता। तो हम सब जानते हैं फ्रेंड्स कि हमारे घरों में फेस और न्यूट्रल आया रहता है। हम सबको पता है इतना तो कि हमारे घरों में फेस और न्यूट्रल आया रहता है। तो इसमें डाउट ये रहता है कि और ये फेस और न्यूट्रल आया रहता है और ये लोड से कनेक्टेड है। यहाँ पे हमारे घरों में जो लोड लगा रहता है, जो भी इक्विपमेंट्स उससे कनेक्टेड है। तो डाउट ये रहता है फ्रेंड्स कि हम फेस को छूते हैं तब तो हमको शॉक लगता है, लेकिन न्यूट्रल को छूते हैं तो शॉक क्यों नहीं लगता। आपने देखा होगा कि कभी-कभी जैसे कोई इलेक्ट्रिशियन आपके घर में आया है या कोई कुछ काम कर रहा है, तो कभी-कभी वो डायरेक्ट किसी भी एक वायर को पकड़ लेता है और बोलता है देखो मेरे को शॉक नहीं लग रहा है, और उसको हम देख के सोचते हैं अरे इसको शॉक क्यों नहीं लग रहा है। तो वो फेस को नहीं छूता, वो छूता है न्यूट्रल को। न्यूट्रल को छूने से शॉक नहीं लगता। तो इसका कारण क्या है हम आज डिस्कस करेंगे, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। अब हमेशा याद रखिएगा फ्रेंड्स, जो करंट होता है, करंट करंट होता है आई, वो हमेशा लोएस्ट रेजिस्टेंस पाथ को फॉलो करता है। लोएस्ट रेजिस्टेंस पाथ को फॉलो करता है। Lowest resistance path in the sense क्या होता है, अगर मान लो यहाँ पे मेरा दो केबल है, यहाँ पे मैंने कुछ सप्लाई दी, फेज दिया, यहाँ पे मेरा दो केबल है मान लो, ये सी वन ये सी टू, पहला केबल दूसरा केबल। अगर मान लो सी वन जो पहला केबल है उसका रेजिस्टेंस है दस ओम, टेन ओम, और इस वाले केबल का रेजिस्टेंस है सिक्स ओम, तो इसका जो रेजिस्टेंस है वो इस रेजिस्टेंस, इस केबल के रेजिस्टेंस से कम है। तो करंट क्या करेगा, जब भी आएगा तो ये इधर ना जाके इधर से जाएगा, इस वाले केबल से, क्योंकि इसका जो रेजिस्टेंस है वो एकदम कम है, लोएस्ट रेजिस्टेंस है। यही चीज़ न्यूट्रल के केस में होता है फ्रेंड्स। हम आपको पता होगा, अगर नहीं पता होगा तो आप जान लो, जो हमारे घर में फेस और न्यूट्रल आया रहता है वो सीधा ट्रांसफार्मर से आता है। ये, ये ट्रांसफार्मर, ठीक है, इसमें इनकमिंग में इसके थ्री फेस आया रहता है इलेवन के वी, जो सब स्टेशन आता है प्राइमरी साइड में, और सेकेंडरी साइड में थ्री फेस और एक न्यूट्रल है ना, ये R Y B three phase हो गया, ये आर वाई बी और एक न्यूट्रल सेकेंडरी में जाता है, ये प्राइमरी हो गया और ये सेकेंडरी जो है हमारे घरों में आ रहा था, ये इलेवन के भी हो गया, उसको स्टेप डाउन करके हम डाउन करके 440 में कन्वर्ट करते हैं वोल्ट में, जिसका एक फेस और एक न्यूट्रल हम घर में लेते हैं वो 220 होता है और तीनों फेस मिला के 440 होता है। तो इस न्यूट्रल को हम क्या किए रहते हैं, वहीं ट्रांसफार्मर के पास इसको ग्राउंड किया रहता है, इसको ग्राउंड किया रहते हैं ताकि हमारा जो तीनों में बैलेंस रहे, कोई भी अनबैलेंस कंडीशन हो तीनों में करंट का तो सीधा ग्राउंड हो जाए, वो प्रोटेक्शन के लिए रहता है। इसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे, डीप में नहीं जाते। अभी बात करते हैं न्यूट्रल को छूने से करंट क्यों लगता है। तो ये न्यूट्रल को ग्राउंड किया रहता है और इसकी जो वैल्यू होती है वो आइडियल वैल्यू जो सबसे अच्छी मानी जाती है वो होनी चाहिए टेन ओम से ten ohm to five ohm, दस ओम से पाँच ओम के बीच में रहनी चाहिए तो बहुत अच्छी है इसकी वैल्यू। इस वैल्यू में क्या रहता है, इसमें रेजिस्टेंस बहुत कम होता है तो जो करंट रहता है वो डायरेक्ट ग्राउंड हो जाता है। तो वही चीज़ होता है फ्रेंड। और यही जो एक फेस और ये न्यूट्रल मिल के हमारे घरों में आया रहता है, तो यही फेस, एक फेस और एक न्यूट्रल हमारे घरों में आया रहता है और हमारे लोड से जुड़ा रहता है। तो ये न्यूट्रल जो है ये ट्रांसफार्मर से आया है, तो इसका रेजिस्टेंस की वैल्यू तो कम होगी, five ohm to ten ohm होगी, होगी ना। तो होता क्या है, हमारी जो बॉडी होती है, है ना, अगर हम फेस को डायरेक्ट छुएंगे तो ये करंट लगेगी हमको, क्योंकि इसमें डायरेक्ट करंट आ रही है। यहाँ पे क्या होता है, जब ये लोड के पास यहाँ पे पूरा वोल्टेज ड्रॉप भी हो जाता है, एक ये भी केस है। उसके बाद न्यूट्रल से आता है तो वो भी एक कारण है। और एक कारण और है, जब हम हमारे जो बॉडी का जो रेजिस्टेंस होता है वो होता है, आ, हमारे बॉडी का रेजिस्टेंस एक हज़ार ओम से दस हज़ार ओम तक रहता है। तो ये अलग अलग क्यों करता है, ये वेरी करता है। कैसे वेरी करता है, अगर आपकी बॉडी में पसीना है, अगर आप गीले हुए हो तो आपकी बॉडी का रेजिस्टेंस एक हज़ार ओम या इससे कम हो जाएगा। और अगर आप ड्राई हो, सूखे हो, तो आपकी बॉडी का रेजिस्टेंस जो है वो दस हज़ार तक ओम तक रहेगा। तो इस केस में क्या होता है, न्यूट्रल का तो रेजिस्टेंस एकदम कम है, पाँच ओम से टेन ओम, तो ये हमारी बॉडी से फ्लो होगा ही नहीं क्योंकि हमारी बॉडी का रेजिस्टेंस ज़्यादा है, तो ये लोएस्ट पाथ फॉलो करता है, इसलिए ये न्यूट्रल से होते हुए सीधा ये ग्राउंड में हो चले जाता है। ग्राउंड मतलब जो हमारा ट्रांसफार्मर से निकला है न्यूट्रल, वही यहाँ आया है, तो ये जाके डायरेक्ट इससे जुड़ा हुआ है हमारे घरों से होके, तो ये सीधा जाके हमारे बॉडी में ना आके ये सीधा लोएस्ट पाथ फॉलो करते हुए रेजिस्टेंस ये ग्राउंड हो जाता है। इसलिए हमको न्यूट्रल को छूने से जो है वो झटका नहीं लगता, क्योंकि ट्रांसफार्मर का जो ट्रांसफार्मर में जो कनेक्शन रहता है R Y B, R Y B, वहाँ पे न्यूट्रल को हम न्यूट्रल को ग्राउंड किए रहते हैं। ये कारण है फ्रेंड कि हमारा जो करंट है वो लोएस्ट रेजिस्टेंस पाथ को फॉलो करता है और हमारी बॉडी का रेजिस्टेंस जो है वो ज़्यादा होता है और न्यूट्रल का रेजिस्टेंस जो कम होता है, इसलिए हमको करंट नहीं लगता। फेस को छूने से करंट लगता है लेकिन न्यूट्रल को छूने से नहीं लगता। फेस को अगर छुएंगे तो करंट लगेगा, न्यूट्रल को छूने से नहीं लगता। यही कारण है। मैं आशा करता हूँ ये आपको समझ आया होगा। अगर आपको ये पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए friend. Thank you so much friend.